हाई वेलकम टू आट निम्बस लर्निंग पावड बाई इंजिनियर्स अकेडमी तुड़े वी आर हेर टू डिसकेस अबाउट दा वेरी इंपोर्टेंट वेकेंसी फोर दा कंपुटर साइंस इंड आई एज वेल एज फोर एलेक्ट्रोनिक्स इंजिनियर इंजिनियरिंग क इस्ट्वेंट उनके लिए है कंपुटर इंस्ट्रक्टर आज हमां कंपुटर इंस्ट्रक्टर के बारे में जानना हैं बहुत सारे मित अलग अलग तरीके के चल रहे हैं और सेलेबस को लेके भी बहुत सारा कंफीजन चल रहा है आपको पता है कि 23rd of July को रास्थान गौर् पता है कि कंपुटर इंस्ट्रक्टर की जो वेकेंसी है यह फस्ट टाइम राजस्थान में फस्ट टाइम इसका नौटिफिकेशन जारी होने वाला है फस्ट टाइम इसका रेक्रूट्मेंट होने वाला है और नहोंने कंपुटर इंस्ट्रक्टर की वेकेंसी को दो प्रिटिरिया की बात करें, तो आपको पता है कि जितने भी स्टुएंट जन्होंने बी टेक किया है, CS, IT या इलक्टोनिक्स है, या फिर BCA किया है, MCA किया है, BSCA, MSC करी है, IT में या PGDCA का कुर्स किया है, वो सारे के सारे स्टुएंट इस एक्जाम के लिए इलिजिबल है, A-Level के स्टुएंट इस एक्जाम के लिए इलिजिबल है, लेकिन क्योंकि Senior Computer Instructor की वेकेंसी इससे अपग्रेड़ेड प्रमोटी वेकेंसी है, इसलिए वहाँ पर कुछ स्टुएंट को एप्लाई करने के लिए परमीशन नहीं दी गई है, वहाँ पर BCA, MCA, BE, BTEC, ME, MTEC, MSC और BSC वाले स्टुएंट, PGDCA और A-Level वाले स्टुएंट इलिजिबल नहीं है, इट इस और पॉइंट नमबर बॉन, पॉइंट नमबर टू, जो कि सलिबस को लेकर डाउट रहता है, कि सर, सलिबस में आने वाला क्या है, जैसा मैंने आपको एक मिनिट पहले बताया था, कि it is first time recruitment, जिससे कि हमें idea नहीं है, लेकिन यदि हम previous state level के other exam को देखें, और वहाँ पर analysis करें कि क्या आता है, तो in general you know, 60-70% technical examination का सलिबस आता है, और 30-40% non-technical का सलिबस आता है, 60-70 जो हम technical exam की बात कर रहे हैं, उस syllabus के बारे में भी हमें discuss करेंगे, और 30-40 जो हमारे पास में non-technical का syllabus है, उसके बारे में भी हम discuss करेंगे, क्योंकि अभी तक कोई notification नहीं आया, और यह clear नहीं है कि एक syllabus क्या है, लेकिन हमने expert और पूरी engineer साक्राइडमी के टीम के साथ में discuss किया, और कुछ हमने syllabus को define किया, कि इसमें से क्या-क्या topic पर आ सकता है, तो expected हमें लगता है कि टीम के इसाब से, computer system and architecture, operating system, डिजिटल लेक्टोनिक्स, programming fundamental, relation database management system, web development, multimedia, और communication and network concept, हमें लगता है कि यह साथा topic है जिनसे आपका examination होने वाला है, जबकि यह notification में और आगे clear हो जाएगा, लेकिन इस साथा topic का मतलब नहीं है कि यह कोई point है, these are the, we can say, these are the subject और these are the detailed chapters of that whole syllabus, ऐसा नहीं है कि उसमें कोई topic है जिसका बहुत ही detailed syllabus है, उसके बारे में भी हो आपके साथ discuss करेंगे, और second जो आमने discuss किया था, 30 से 40 परसंट दी आपका non-technical आता है, तो क्योंकि यह राजस्थान की वेकंसी है, तो आपको पता है कि राजस्थान जी के, राजस्थान जी के साथ में reasoning aptitude या reasoning, जिसको कि मैं quantitative aptitude बोलते हैं, वो सब भी add होने के chance हैं, तो यह इसका technical और non-technical syllabus होने वाला है, अब यदि हम इस पूरे syllabus की बात करें, computer system architecture में क्या आने वाला है, operating system में क्या आने वाला है, digital electronics में क्या आने वाला है, तो इसका भी हमने expected पूरा का पूरा syllabus बनाया है, computer system architecture का भी बनाया है, operating system का भी बनाया है, digital electronics का भी बनाया है, programming fundamentals का भी बनाना है, programming fundamentals सी चलता है, database management का भी हमने system बनाया है, web technology का भी हमने syllabus डिजाइन किया है, multimedia and tools का भी और communication and network concept, अब यह पूरा का पूरा syllabus हमने design किया है, again यह हो सकता है कि कुछ syllabus थोड़ा बहुत exam में आए जब vary कर सकता है, लेकिन क्योंकि हम उसी time पर preparation करना स्टार्ट ना करें, जब notification आए, यदि seriously आप preparation कर रहे हैं, आपको लगता है कि आपको career set करना है, तो पहले से preparation आपको करनी पड़ेगी, और आप इस बात से बहुत अच्छे से aware हैं कि जितने भी computer science के background के student है, MSC, IT, BSC, IT, CS, IT में, CSIT में, या electronics में, यदि B-tech आपने कर रहे हैं, M-tech आपने कर रहे हैं, there is very less chances for the government job, क्योंकि PSU में vacancies की बात कर लें, या फिर और जगे अपन JN की vacancy की बात कर लें, तो वहाँ पर electrical, mechanical, civil के लिए scope ज्यादा रहता है, तो आपके लिए तो golden opportunity है, और इतनी number of vacancies जैसा कि हम देख पा रहे थे कि around 10,000, 9,000 से 10,000 के बीच में vacancy आने वाली है, तो इतनी huge number of vacancies कभी कोई ऐसा record ने रहा है, जो इस level पर आ जाया है, और जो senior आपके पास में computer instructor है, it is the vacancy of level programmer and the computer instructor is the vacancy of level IE, और मैं आपको बता दूँ, आपको पता है कि Nimbus Learning and Engineers Academy is one of the premier institute in India for the technical examination, और पूरी की पूरी जो engineers academy की team बनी हुई है, वही team आपके इन subject की आपको बहतरीन तरीके से preparation करवाएगी, इसी को check करने के लिए और इसी की classes के लिए, मैं दो बातें आपको बताना जा रहा हूँ, पहली important बात तो यह, कि हम एक panel discussion लेकर आ रहा है, एक panel discussion का मतलब engineers academy की पूरी team जो highly qualified है, they are having the experience in their living field, they are one of the excellent faculty of India, उनके साथ में एक panel discussion लेकर आ रहा हूँ, computer system architecture में क्या पढ़ने वाल है, यह पूरे का किस तरीके से analysis होगा, क्या हम पढ़ेंगे, कैसे हम पढ़ेंगे, यह जल्दी आपके साथ में एक panel discussion भी हम आपको रूब रूब करवाएंगे, अपार्ट फॉर्म दिस, reasoning aptitude और रास्तान जी के यह बड़ा common सा है, इसमें already हमारे पास teacher है, उनके साथ भी हम आपको जल्दी एक panel discussion के साथ में, हम आपके साथ में प्रस्तोत होंगे, हम आपके साथ में discuss करेंगे, next important बात आती है, यहाँ पर classes, तो आप सभी student के लिए, क्योंकि इस domain के लिए CS, IT या electronics domain के लिए, बीटेक वाले student के लिए, BSC, IT, MS, C, IT, PG, D, CA, या फिर A level, इन सब के लिए vacancies क्योंकि कम होती है, और कभी-कभी यह vacancy, मतलब यह vacancy तो first time है, इस type की vacancies कभी-कभी आती है, अधर भी जगे भी अधी अपन देखे तो, तो उन सब के लिए हम कुछ YouTube पर classes भी लेके आ रहे हैं, these are the helping classes for those students who are sincerely preparing for this examination, आप इन classes को लें, आप enjoy करें, after enjoying the classes, after seeing these classes, choose yourself कि हमें इस exam की preparation करनी है, कैसे करनी है, they will guide you, engineers academic expert आपको इस बात को बता पाएंगे, मैं बता देता हूँ, यह classes operating system की 2nd of August से start होने वाली है, सोबे 9 बजे, daily सोबे 9 बजे class होगी, और data structure की classes भी 2nd of August से, शाम को 6 बजे class start होगी, जो operating system की class है, इसको Vijay Agrawal sir, you know, he is also one of the NOLD faculty of engineer's academy, and पूनिमा दवे में, data structure की class आपकी लेंगी रात शाम को 6 बजे, इस तरीके से आपके classes चलने माली है, I hope so, both points, which one, first one is panel discussion, second one is YouTube free classes, you aware from these two topics. Next, मैं आपके बात में बताता हूँ, यदि आपको कोई और भी detailed information चाहिए, यदि आपको और भी कोई से related discussion करना है, यदि आपको और भी कोई input देने हैं, क्योंकि ये vacancy first time है, notification अभी तक आया नहीं है, syllabus अभी defined नहीं है, we prepared the syllabus, expected syllabus by sitting at a single table, हमने बैट के, आपसमें बात करके, और पूराने syllabus को देखकर, हमने इसको पूरानी चीज़ों को देखके, analysis करके, हमने design करे, still if you have any queries, you have any doubt, then you can write down your doubt or anything in the comment box of this video, जिससे कि हमें idea लग सके, और आपके भी यदि कोई point है, तुम सबको लिख देए, ताकि हम उस panel discussion में, हम उस सारे के सारे point को discuss कर चके हैं, जल्द ही, मैं फिर repeat कर रहा हूँ, आपके लिए एक panel discussion हम लाने वाले हैं, और secondly, Monday, 2nd of August से हम आपके लिए live classes, YouTube पर free of cost, without any charge, ताकि हम आप इस exam को crack कर सके, पूरी की पूरी इंजिनियर्स Academy के साथ में, हम ये classes आपके साथ में introduce करने वाले हैं, Once again, wish you all the best wishes, good luck, clear करना आई एक exam, Again, thank you, Nimbus Learning ये है feature की तरहा है,